नमस्कार दोस्तों लोग प्रशाशन की RS जिंक्शन पर इस कक्षा में इस सीरीज में आप सभी का स्वागत है और लोग प्रशाशन के पहले टॉपिक प्रशाशन एवं प्रबंध जो कि आपके RS मुख्य परिक्षा के पेपर 3 के यूनिट 2 का हिस्सा है उसका आज हम जो है द उसके बारे में तो यह टॉपिक हम कवर करने ही कुशिश करेंगे दो कक्षाओं में पहली कक्षा में मैं आपको इसका जो मुल्भुत विशे है उस पर बात करूँगा और दूसरे में हम इनका तुलनात्मक अध्यान करने वाले हैं तो वैसे तो हमारे सिलेबस में यह टॉ प्रसाशन की बात कर रहे हो विक्सित समाज की बात कर रहे हो विक्सित देशों की बात कर रहे हो और दूसरी और उन देशों की बात कर रहे हो जहां विकास सीलता की स्थती है जो अभी तक developing countries है और जो धीरे-दीरे विक्सित होने की और बढ़ रहे हैं तो दोनों में ही प् आपको टॉपिक पर ले जाएंगे लेकिन मैं ये इसलिए पढ़ा रहा हूं क्योंकि कई बार जो है आरपीएसी ने पिछले परिक्षाओं में ऐसे प्रश्ण भी पूछे हैं जो सिलेबस के इर्द गिर्द थे लेकिन सीधे मेंशन नहीं किये वे थे तो अब हम बात करेंगे तुलनात्मक लोग प्रसाशन के बारे में हम लोग प्रसाशन को समझ चुके हैं कि जन हित से जुड़े कारे या सरकार से जुड़े जो कारे हैं उनमें किसी भी लक्षी या उद्देशी की पूरते के लिए लोगों का जो सम्मू है उसको निर्देशित करना, क्रियानवेन करना या फिर उनका संगठन करना ये सारी गतिविदियां लोग प्रसाशन के अंतरगत आती है अब तुलनात्मक लोग प्रसाशन में हमें इस शब्द को समझना पड़ेगा कि ये तुलनात्मक क्या है ठीक है तो तुलनात मतलब तुलना करना और जो तुला होता है उसका काम क्या होता है वो करता है दोनों पक्षों की बात उसके दो पक्ष होते हैं अगर एक में भी वज़े नदिक हो गया तो वो पक्ष नीचे हो जाता है और दूसरा पक्ष उपर हो जाता है इस बात को हम जा जो दो अलग-अलग स्थतियां होती हैं. जैसे कि हो सकता है ये दो देशों, तो हम दो देशों की बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान और भारत के जो लोग प्रसाशन है उसमें क्या अंतर है? या उन दोनों की तुलना अगरम करें, तो उसका अधिन जो हम कर रहे हैं, वो एक्चल प्रशाशन को देखेंगे फिर हम नव लोग प्रशाशन को देखेंगे ठीक है नवीन लोग प्रशाशन को इस तरह से प्रशाशन के अलग-अलग जो आया हम उनकी हम बात करेंगे अभी हम तुलनात्मक लोग प्रशाशन पर बात कर रहें क्योंकि दोस्तों भारत में जो वर जिनकी वजह से हम यातों पीछे हैं या फिर हमें कौन से सुधार करने चाहिए उन चीज़ों को देख करके हमको ये तुलनात्मक लोग प्रसाशन पढ़ना पड़ता है तो दो या दो से अधिक देशों छेत्रों रीजन हो सकते हैं साउथ एशिया रीजन हो सकता है ठीक है और साउथ यूरोप रीजन हो सकता है इस तरह की अलग अलग रीजन या फिर दो इस्थान उनके बीच के जो विवस्था हैं वहां पर प्रसाशन की है उनका जो तुलनात् परिभाशन आप कैसे लिख सकते हो कि तुलनात्मक लोग प्रसाशन से अभी प्राय ऐसे विशह से है जिसके अंतरगर्ट दो या दो से ज्यादा आदेशों की प्रसाशनिक एकायों की संदचना और कारियों की तुलना की जाती है अब इसके आगे अलग-अलग भेद आपको देखने को मिलेंगे उनको आगे देखेंगे पहले हम इसकी जो उद्देश है कि आखिरकार हमको तुलनात्मक लोग प्रसाशन की ज़रुत क्यों पड़ी तो दोस्तों प्रसाशन की चर्चा करते समय जब हमने प्रसाशन के जब विक्सित होने लगे तो अब हर एक देश में प्रसाशन का अध्यन हो रहा था अमेरिका अपने इस तर पर अपने यहां की प्रसाशन के अधार पर जो है अध्यन कर रहा था भारत की बात करें तो भारत और ब्रिटेन ये लगबग एक जैसा प्रसाशन धारन करते हैं इन देशों में एक तरह के प्रसाशन का अध्यन हो रहा था। लेकिन धित्य विश्युदी के बाद में परिस्तित्या बदली और इन देशों के जब आपस में संपर्क होने लगा तो फिर इनोंने अपनी अध्यन की प्रक्रियाओं को भी एक दूसरे से जोड़ा। और यहीं से जो है कुछ नए नियम जो कि प्रसाशन में कॉमन हो तो सामाने नियमों और सिद्धानतों का स्रजन करने के लिए आवशक था कि तुलनात्मक रूप से सभी प्रकार के जो हमारे पास समाज इस्तित हैं उनके प्रसाशन की तुलना की जाए अब यह प्राछीन समा अब लोग प्रसाशन शुरू हुआ दूसरा उद्धेश था कि अलग अलग परिस्तितियों में प्रसाशन कैसे काम करता है उसका विसलेशन और व्याख्या करना तीसरी चीज थी सफलता और असफलता की जाज करना मतलब हो सकता है कि एक जिगर प्रसाशन सफलता पूरो काम कर रहा है और लक्षों की प्राप्ति हो पा रही है और दूसरी जिगर प्रसाशन विफल हो गया तो विफल क्यों हुआ और सफल क्यों हुआ इसके कारण तब प समझना बिल्कुल सही है एक ऐसा प्रसाशन जो अभी तक सही फ्रूट नहीं दे पाया है सही लक्ष तक नहीं पहुंच पाया है उसको दीरे दीरे उत्रोतर सुधार करके विक्सित प्रसाशन की तरफ ले जाना ही एक मात्र लक्ष है तो वो भी उद्देश लेकर कि यह जरू हो जाता है चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसके उद्दे के कारण क्यूं हुआ तो कुछ कारण है जैसे कि नव स्वतंत्र राज्यों का उद्दे नए राज्य जब उद्दे हुए तो उन्होंने भी विक्सित देशों की रहा पर चलने का प्रयास किया तो इस प्रसाशन का दृष्टिकोंड था जो विकास्तिल देशों में देखा जा रहा था जो गुलामी में उपनिवेश में काम कर रहे थे उनको अब बदलने की आउशक्ता थी क्योंकि आजादी कई देशों को मिल चुकी थी वे लिबरल हो चुके थे संप्रभू हो चुके थे तो सभी चाते थे कि सही तरीके से प्रसाशन को लागू किया जाए और पुलिस राज्य से लोग कल्यानकारी राज्य की तरफ बढ़ा जाए उसके लिए भी आउशक्ता था कि जो विद्यमान लोग कल्यानकारी राज्य हैं उनके आधार पर प्रसाशन को बदला जाए विश्व के विभिन्न मुद्दों पर कई देश मिलकर के एक साथ नेड़ने लेते हैं ऐसे मैं आवशकता है कि वे एक दूसरी के प्रसाशन को भी समझें और तीस रहा था विश्व युद्दों का प्रभाव पहले का प्रसाशन असफल हो चुका था और वो विश्व युद आधारों पर काम करता है इसकी प्रकृति क्या है नेचर क्या है इसका तो नेचर के लिए अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग चीज़े कही है यहाँ पर हम दो विद्वानों की बात करेंगे पहला है फेरल हेडी और दूसरे है रिग्स ठीक है वैसा यह थोड़ा स सिनेबस से साइड गा ही टॉपिक है लेकिन फिर भी मैं इसलिए ले रहा हूं क्योंकि अगर इन चीजों को आप समझ जाएंगे तो आपके उत्तर में कुछ चीजे नहीं जुड़ सकती है इसलिए तो मैंने इन चीजों को पढ़ा था और इनको उपयोग भी किया तो उसी वज़े से आज सेलेक्टेड भी है मतलब की इंटर्व्यू देंगे तो आपको भी इस चीज का लाब मिलना चीए इसलिए मैंने पहले मैं सोच रहा था इसको छोड़ दू लेकिन फिर मैंने सोच नहीं मैं विस्तार से बढ़ाता हूं चात्र जितना रखना चाहेंगे उतन के बीच में परस पर तुलना करता है और निश्कर्ष प्राप्त करता है मतलब एक तरह से सुधार की प्रवर्ति की और यह आगे बढ़ता है दूसरा है विकास मान प्रकृति अब देखो लोग प्रसाशन में आपको अलग-अलग तरह के प्रकृति वाले प्रसाशन के संग दालित होता है उस जगे का जिसकी हम बात करें तो उसकी प्रकृति उसे साफ से डल सकती है और चौथा कोई ऐसा भी प्रारूप हम बना सकते हैं जहां पर हम सभी पक्षों पर व्यावारिक रूप से लागू होने वाले जो सिध्धानता उनका पालन कर सके ऐसा फैरल है डी प्रसाशन को और क्या है मतलब वर्तमान में व्यावारिक रूप में क्या है इस पर यह ध्यान देता है तो आदर्श पर ध्यान नहीं देता है बलकि अनुभव मूलक उन्मुकता पर ध्यान देता है कि प्रसाशन आदर्शात्मक में तो हम देख रहे हैं प्रसाशन को ऐसा ह यह बोलता है कि बेसिकली विवहारिक रूप में वो कैसा है उस पर हम फोकस करें जब हम अध्यन करें तुलनात्मक लोग प्रसाशन का दूसरा यह कहता है कि जो अभी तक हम गैर पारिस्थित की गटकों पर ज्यादा जोर देते थे लोग प्रसाशन में उन गतिवीदियों प बात करता है और तीसरा विशिष्टता से सामान्य परकता तो किसी एक विशेश घटक की बात करने की बजाए सामान्य रूप से जो कॉमन चीजें हैं अलग-अलग प्रसाशन में उन पर हम अध्यन करें उस प्रवर्ति की और यह इशारा करता है तो फेरल हेड़ी एक अलग रही हो कर सकते हैं ये कहा कहा काम आसकता मैंने आपको प्रकृती और छेत्र इन चीजों को समझाया था कि इनका क्या मतलब होता है स्कोब क्या होता है इन पर मैं पछली चिए आनकी म discharge अलग अलग सिंसक्रिति यान को जो वर्तमान में अलग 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 देशों में है कोई desu कोई पुजी्यवादी हो सकता सकताक ने उस तरह से तुनात्म करना और चौथा स्यमय क दोड़ रहे हो तो हो सकता है यह घटना समय काल पर निर्भार करता है कि मध्य कालीन जो लोग प्रसाशन था और आज अदुनिक काल का मौर्यकाल और घुत्यकाल के प्रसाशन में के अंतर है तो यह था योग यह यदो घज न्हां चोटे से किसी बिंदू पर कि हम कहें कि जो विवावेवस्ता है उसको ले करके जो है प्रसाशन का क्या नजरिया है या उसको ले करके क्या प्रभाव हो ए तो लगु इस तरही हो गया चोटे या सूख्षमिद्रश्ट्री से तुलनात्मकद्यन जिसे बारत और अमेरिका में सोशल मीडिया का प्रभाव तो उसको लेकर कि हम अध्यन कर सकते हैं छोटे इस तरह पर हो गया है मद्यवर्ति में क्या होगा एक बड़ा अंग जो है प्रसाशन का उसकी बात करें जो देशों की रक्षा प्रसाशन कैसा है दोनों के बीच में या दोनों का जो उद्योगो दोनों से जुड़ा विकास प्रसाशन है वो कैसा है उस पर हम चर्चा करें आर्थिक प्रसाशन कैसा है या फिर हम बात कर सकते हैं व्रह दिस्तर ये जब हम दो देशों की पूरी की पूरी विवस्ता का एक साथ तुलनात्मक आध्यन करते हों तो यह है तुलनात्मक लोग प्रसाशन के छेत्र, अलग-अलग छेत्रों में, तीन तो आपके जो हैं, इस्तर पर आधारित है कि क्या material हम अध्यन कर रहे हैं, और यह है कि किन के बीच में हम अध्यन कर रहे हैं, ठीक है, एक तरफ क्या, ठीक है, और एक तरफ किन के बीच में ये दो शब्दों का आंसर इन दोनों एरिया में आपको मिलता है तो ये है दोस्तो तुलनात्मक लोग प्रसाशन अगली गक्षा में हम विकसित देशों के बीच में और विकसित देशों के बीच में जो प्रसाशन को लेकर अवधारना है और उनमें क्या-क्या drawbacks और क्या-क्या अच्छी चीजे हैं उन पर हम चर्चा करने वाले हैं आप अपने revision में लगे रहे हैं, notes आप अपने साथ के साथ बनाती रहे हैं, जो भी मैं आपको यहां दे रहा हूं आप अपनी एक copy रख सकते हैं, उसमें आप लिखना शुरू करें, जिस तरह से मैं बना रहा हूं notes आप वैसे बनाएं, क्योंकि इस तरह से notes बनाने पर हमको याद करने में बड़ी सहूलियत रहती है आप अगर line to line लिखेंगे तो वह आपके लिए बहुत एक अजीब सी स्थती हो जाएगी, तो आप maps बनाकर के साथ के साथ लिखें, थाकि आपकी answer writing में आपको कैसे उत्तर लिखना है, वो भी साथ का साथ तयार होता रहे अगर ऐसा आपने कर लिया, तो definitely आपका उत्तर बहुत बहुत बहतर होगा औरों की तलना में, पर आप अधिक अंक भी प्राप्त कर पाएंगी चलिए तो दोस्तों, अगली क्लास में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद